हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूँ आज आपके लिए क्लास टेंथ सीबीएसई बोर्ड का FIRST FLIGHT का प्रोज पोर्शन है ये, from the diary of Anne Frank. आप देखोगे, कहोगे from the diary of Anne Frank तो लिखा नहीं है, तो ये जो है ना, ये एनी फ्रैंक का एक बुक है जिसमें बहुत सारे लेटर्स के कलेक्शन हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं जो इन्होंने लिखी थी डायरी के रूप में, डायरी एंट्री जैसे आप करते हो क्लास नाइन्थ में। तो ये बुक का पूरा नाम है the diary of a young girl, लेकिन जो आपका लेसन है ना उसका नाम है from, from the diary of, the diary of Anne Frank, यानी एने फ्रैंक की डायरी से एक पार्ट लिया गया है। तो इस डायरी से जो ये पूरा का पूरा नाम है बुक का, इससे वो एक पार्ट लिया गया है आपका लेसन जो from the diary of Anne Frank के नाम से है। तो आज हम बात करेंगे राइटर के बारे में, यानी स्टोरी वीडियो में हम कवर करने वाले हैं राइटर के बारे में। विजुअल इमेजिनेशन करेंगे हम इमेज देख करके, ताकि कहानी हमें अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि लास्ट में जो क्वेश्चन आंसर आपसे पूछे जाए उसका आंसर आप आसानी से दे सको। लास्ट में हम देखेंगे कुछ एक्सट्रैक्ट जो पैसेज के रूप में है जिसके आपके क्वेश्चन और आंसर दिए गए हैं। कुछ के प्रैक्टिस सेट हैं जो आपके, जो आपके पास, आ, सॉल्व करके दिए गए हैं और कुछ अनसॉल्व करके दिए गए हैं। तो आपको अनसॉल्व वाला सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करनी है ताकि मुझे पता चले कि आपने पढ़ी है, आपको समझ में आई स्टोरी। अलावा इसके हम चलेंगे Multiple Choice Question में। Multiple Choice Question बहुत इंपॉर्टेंट है, आप वहां जा करके देखना कि आपको कितना आ रहा है, जितना आ रहा है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अलावा हम लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चंस और उसके बाद थीम पर जाएंगे जो स्टोरी की थीम है। तो इस तरीके से हम पूरी स्टोरी कवर करेंगे और इतना आप अगर पढ़ लेते हो तो सारे के सारे इस लेसन के लिए जितने भी मैटर बोर्ड एग्जाम के लिए होते हैं वो सब आपको पता चल जाएंगे। तो हम चलते हैं स्टोरी के राइटर के बारे में बात करने। ये Wikipedia से लिया गया है, आप भी पढ़ सकते हो, फिलहाल मैंने यहाँ रखा हुआ है। पूरा नाम इनका ये है एनालिसिस मेरी एने फ्रैंक, जो कि एक जर्मन थी, डच, डच भी कह सकते हो आप, डच एक लैंग्वेज भी है। उन्नीस सौ उनतीस में पैदा हुई थी, उन्नीस सौ पैंतालीस में इनका डेथ हुआ था। महज सोलह साल की इनकी आयु रही होगी तब। ये, ये ज्विश थी, यहूदी थी, यानी कि ये क्रिश्चियन नहीं थी, यहूदी थी। और क्रिश्चियन यहूदी में बहुत वार हुआ करता था, धर्म युद्ध कह सकते हो आप। ये जो लिखा था इन्होंने the diary of a young girl, ये तब पब्लिश हुआ जब इनका डेथ हो गया, जब पोस्टमसली यानी मरने के बाद इनकी पब्लिश किया गया इनकी बहन और इनके फादर के द्वारा। वास्तव में इसका नाम था, यहाँ अगर देखें डच भाषा में, ये डच में पब्लिश हुआ था, ओरिजिनली डच में पब्लिश हुआ था। ये अगर आप देखें तो हेट एस्टेरियस नाम था इसका, और इंग्लिश में भी इसका नाम था द सेक्रेट एनेक्स, यानी इंग्लिश में ये नहीं नाम था the diary of a young girl, English में नाम था द सेक्रेट एनेक्स।
बाद में इसका नाम चेंज किया गया। ये जो कहानी है ये 1942 से 44 के बीच में है। कब की? जब इन्होंने अपने आप को छिपा लिया था, क्योंकि वर्ल्ड वार का सीन था। यहाँ देखें आप, तो नीदरलैंड में ये लोग थे, नीदरलैंड जिसे हॉलैंड भी कहते हैं, नीदरलैंड में थे ये लोग। विश्व युद्ध सेकंड शुरू हो गया था, तो उस समय इनको, इनके फादर, इनकी सिस्टर को छिपना पड़ा। वो भी छिपे कहाँ थे, आप आगे देखोगे यहाँ पे, ये लोग छिपे थे अपने फादर ओटो फ्रैंक के ऑफिस बिल्डिंग में, वो भी एम्स्टर्डम में। एम्स्टर्डम एक जगह है, यहाँ आप लिखा हुआ है, जो कि नीदरलैंड में ही है। तो एम्स्टर्डम में इनके पिता ऑफिस में काम करते थे। जिस ऑफिस में काम करते थे वहाँ से निकलने ही वाले थे कि ये युद्ध इनको समझ में आया और इनको, इन्होंने अपने दोनों लड़कियों को खुद के साथ वहीं पर रोक लिया। तो 1942 जुलाई का ये समय था जब ऐसा शुरू हुआ युद्ध। तो तब से लेकर के ये दो साल तक वहाँ छिपी रही और दो सालों में इन्होंने जो वहाँ महसूस किया उन्होंने यहाँ लिखना शुरू किया। तो ये पूरी कहानी आप पढ़ सकते हो जो मैंने आपके लिए रखी हुई है। आपको आशा है कि आपको समझ में आ जाएगी। तो यहाँ लिखा है 12 जून 1942 लेकर के अंतिम समय तक 1944 अगस्त तक इन्होंने अपनी लाइफ में जो भी हुआ चीज़ें वो अपने डायरी में लिखती हैं। डायरी कब मिली, क्यों लिखा डायरी, डायरी ही क्यों लिखा, किसी और को क्यों नहीं बताया, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको स्टोरी में समझ में आएंगी। हम चलते हैं ये बताने आपको कि ये जो है, ये है, आप अगर ध्यान से देखें तो ये है नीदरलैंड। नीदरलैंड यही एम्स्टर्डम है, एम्स्टर्डम जो कि एक कैपिटल है। ये इंडिया से अगर आप देखें तो इस साइड में है। अब ये पूरा पश्चिम क्या है मुझे नहीं समझ में आ रहा है। फिलहाल यहीं पर आपका है इंग्लैंड भी। तो इंग्लैंड के बगल में ही है, क्योंकि नीदरलैंड हॉलैंड दोनों एक नाम से जाने जाते हैं और दोनों जो थे वो इंग्लैंड के पार्ट थे पहले। तो यहाँ पर ये लोग थे जब विश्व युद्ध सेकंड जो था वर्ल्ड वॉर वो शुरू हुआ। तो क्या किया इन्होंने, हम चलते हैं कहानी में कंफर्म करने। लेखक जो है वो इस समय बैठी हुई है, स्टार्ट करते हैं और वो भी आपको लगेगा कि आप बुक पढ़ रहे हो। लेखक जो है वो शुरू करती है, यानी राइटर जो है वो शुरू करती है अपने फीलिंग को डायरी में लिखने के लिए। वो सोचती है क्या डायरी में लिखूं, ये सही नहीं है, इसको असहज महसूस हो रहा था क्योंकि ये पहली बार लिखने जा रही थी ना, इसलिए वो सोचती है कि कौन मेरे बुक को, मेरे डायरी को पढ़ने जाएगा। कोई भी ये सोचेगा कि एक लड़की स्कूल जाने वाली उसकी डायरी को पढ़ा जाए, कोई दिलचस्पी नहीं लेगा। इवन जब मैं भी बाद में पढ़ूंगी ना, मुझे भी इंटरेस्ट नहीं आएगा इसको पढ़ने में, इसलिए नहीं लिखती हूँ मैं। फिर सोचती नहीं, अपनी फीलिंग को हटाओ, मैं लिखूंगी। क्यों लिखूंगी? क्योंकि मेरे फ्रेंड्स नहीं है, और अगर फ्रेंड्स हैं तो ट्रू फ्रेंड नहीं है। स्टोरी ध्यान दीजिएगा, वर्ड को ध्यान दीजिएगा, इसके ट्रू फ्रेंड नहीं है, यानी कि फ्रेंड्स है बट ट्रू फ्रेंड नहीं है। और जब ट्रू फ्रेंड नहीं है तो इसका मतलब ये कि अपने फीलिंग को, अपने सेक्रेट को ये किसी से शेयर करे। तो शेयर करने के लिए कोई ना कोई चाहिए, और वो इसके पास है बुक। कहती है कि जो डायरी है, ये जो पेपर है डायरी के ना, paper has more patience than people. इस पेपर के पास ज़्यादा पेशेंस है लोगों की अपेक्षा, क्योंकि लोग सुनते ही नहीं आपको, एब्जॉर्ब नहीं करते वो किसी की फीलिंग को। लेकिन पेपर में कुछ भी लिख दो, नॉन लिविंग थिंग होने के कारण वो किसी भी चीज़ को एब्जॉर्ब कर लेती है। कुछ भी आप लिखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
सोचती है कि लोग ये सोचेंगे जब पढ़ेंगे मेरी डायरी को कि इतनी छोटी लड़की और इसका कोई फ्रेंड नहीं था, इसका कोई घर नहीं था, इतनी अकेली कैसे, जो प्रैक्टिकली सही तो नहीं है। ये खुद बताती हैं कि इनका एक पूरा भरा परिवार है जिसमें तीस लोग हैं और सब अच्छे से रहते हैं, जिसे फ्रेंड्स कह सकते हो आप। इनकी, इनको बहुत प्रेम करने वाली चाची थी, मम्मी पापा, बहन जो तीन साल की बड़ी थी। एक अच्छा सा घर इनके पास था, खुशहाल परिवार था जो बताता था कि सब अच्छे हैं, फिर ये अकेली फील क्यों कर रही है। लेकिन ये कहती है कि जो मेरे लाइफ में कमी थी वो थी ट्रू फ्रेंड की। तो ट्रू फ्रेंड जो थे वो मिले नहीं मुझे, और जो फ्रेंड्स थे वो उन चीज़ों को, अ, उन चीज़ों के बारे में बात ही नहीं करते जो वास्तविक में बात करना चाहिए था, जो वास्तव में उसके जीवन से रिलेटेड था, जो फीलिंग थी इसकी। इसलिए अपनी फीलिंग को ये डायरी में लिखना शुरू करेगी। ये कहती है कि वास्तव में डायरी को अच्छे से लिखना चाहिए, उसका इंट्रोडक्शन होना चाहिए जैसे नॉर्मली लोग करते हैं। तो पहले मैं एक काम करती हूँ, पहले मैं शुरुआत करती हूँ अपने डायरी का नाम देने का, फिर डायरी को अपना नाम दे दूंगी, कोई एक नाम होगा डायरी का। फिर डायरी में शुरुआत करूंगी मैं अपनी फैमिली के बारे में, और फिर मैं कहानी लिखूंगी कि मेरे साथ क्या हुआ। तब ये स्टोरी शुरू करेंगी, सारे मैटर आप डायरी में लिखना शुरू करेंगी। तो ये बताती हैं कि पहले तो मैंने अपनी डायरी का नाम रखा, रखा किटी, के I T T Y, तो डायरी का नाम किटी रख दिया मैंने। अब, अब ये अपने घर के बारे में, बैकग्राउंड के बारे में लिखेंगी। अब बताती हैं कि मेरे घर में जो जो भी लोग थे उनमें सबसे अच्छे जो थे वो मेरे फादर थे, जिनकी आयु 36 ईयर थी तब जब ये मेरी माँ एडिथ से शादी किए थे, और मेरी माँ तब 25 साल की थी। तो फादर 36 साल, मदर 25 साल, दोनों आपस में बहुत प्रेम करते थे। एक बहन थी मेरी जो मुझसे 3 साल की बड़ी थी, मार्गोट, जो मुझे अच्छी लगती थी क्योंकि वो एक सहेली के रूप में मेरे साथ रहती थी, लेकिन वो एक ट्रू फ्रेंड नहीं थी। ये बताती है कि हम दोनों जो थे वो फ्रैंकफर्ट में पैदा हुए थे। फिर आगे कहती है कि जब मैं 4 साल की हुई, ये सब लिख रही है डायरी में, जब मैं 4 साल की हुई ना तो मेरे फादर और मदर जो थे वो हॉलैंड चले गए, एम्स्टर्डम से हॉलैंड। देखिएगा एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम अभी मैंने आपको बताया कि ये नीदरलैंड का एक कैपिटल है। तो ये एम्स्टर्डम से अब हॉलैंड जाते हैं, अब ये नीदरलैंड जाते हैं, जबकि दोनों बहनों को, एन्ने को और मार्गाट को एडिथ के मम्मी के पास छोड़ दिया गया, यानी एन्ने के नानी के घर। कहाँ रहती थी ये दादी इनकी, नानी इनकी? पहले हम इसको देख लें। यह है इनका परिवार, ये छोटी सी एन्ने, ये छोटी सी मार्गोट, ये है इनकी लोकेशन जहाँ पर ये जाएँगी, आशन, ये ध्यान दीजिएगा, नीदरलैंड, ये आशन और ये जर्मनी। आशन जो था वो जर्मनी में था, अभी भी जर्मनी में है, यानी इनकी जो नानी थी वो जर्मनी की थी, इनकी जो मम्मी थी वो जर्मनी की थी, लेकिन इनके जो फादर थे वो हॉलैंड के थे, वो नीदरलैंड के थे। हॉलैंड नीदरलैंड एक ही नाम है, ठीक है। तो ये आशन इन दोनों बहनों को भेज दिया गया। ये इनकी नानी, ग्रैंड मदर लिखा है वहां पे, लेकिन वो नानी थी, दादी नहीं थी। ये जो तस्वीर है वो रियल तस्वीर है, जितने ब्लैक एंड व्हाइट आपको मिलेंगे ना वो रियल तस्वीर है, अलावा उसके वो नॉन रियल इमेजिनेटिव तस्वीर है। ये मार्गॉट है, ये एन नहीं है। मार्गॉट जो है अपनी नानी के साथ घूम रही है। नानी का नाम था Rosa, Rosa Stern, S T E R N, Stern Hollander, H O double L A N D E R. और मदर का नाम था, इनकी मदर का नाम था एडिथ हॉलैंडर, ठीक है। तो ये इनकी नानी है, इनकी नानी के यहाँ दोनों बहनों को छोड़ दिया गया और मम्मी पापा जो थे सितंबर, याद रखिएगा सितंबर के मंथ में हॉलैंड चले गए। कुछ देर के बाद, कुछ दिन के बाद मार्गॉट को, यानी कि इनकी बहन को बुला लिया गया दिसंबर में ही। फादर ने इनकी बहन को बुला लिया, बड़ी वाली को बुला लिया दिसंबर में, खुद गए थे सितंबर में। और कुछ दिन के बाद फरवरी के महीने में फिर बुलाया गया एने को। एने को फरवरी में इसलिए बुलाया गया क्योंकि मार्गॉट का उस समय उसमें बर्थडे था, इसलिए बुला लिया गया उसे भी हॉलैंड में। अब सब परिवार जो थे वो हॉलैंड में चले गए। बताती है कि मैं वहाँ मॉन्टेसरी नर्सरी में मेरा दाखिला हो गया। यह उसकी पहली, पहली स्कूल थी, पहली पाठशाला थी। यहाँ अब वो शुरुआत करेगी अपनी पढ़ाई की। स-, चार साल से ज़्यादा हो चुकी थी अब ये। जब ये छठी फॉर्म में गई, छठी फॉर्म मतलब छठी क्लास में, सिक्स्थ क्लास में जब ये जाती है तो उसको एक शिक्षिका मिलती है, एक टीचर मिलती है, मैडम मिलती है, जिनका नाम होता है मिसेस क्यूप्रस, जो बहुत प्यार करती है एन्ने से। जब एन्ने क्लास सिक्स में इनको छोड़कर जाने लगी तो बहुत रोई थी मिसेस क्यूप्रस एन्ने के लिए। 1941 में लेखक का जन्म अच्छी तरह से नहीं मनाया जा सका। 1941, चूंकि ये 42 से लिख रही है, लेकिन ये बता रही है कि 41 में मेरा, अ, डेट ऑफ बर्थ यानी बर्थडे मेरा जो था वो अच्छे से सेलिब्रेट नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? क्योंकि जो इनकी नानी थी ना, ये फिर बताती है, क्योंकि जो इनकी नानी थी ना उनका तबीयत खराब हो गया और फिर उनका ऑपरेशन करवाना पड़ा। इसलिए मेरे मम्मी पापा ने कहा कि तुम्हारी नानी का तबीयत सही नहीं है तो इस बार अच्छे से सेलिब्रेशन नहीं करेंगे, हम बाद में कर लेंगे। दुर्भाग्य से 3 जनवरी को 1942 में इनकी नानी स्वर्गवासी हो गई। तो इस इनकी दादी के थर्ड जनवरी, यानी अगर मैं यहाँ लिखूँ थर्ड जैन 1942 में डेथ हो गया, इसलिए इनको फिर से लगा कि मेरा बर्थडे अब की बार भी जो है वो अच्छे से मनाया नहीं जाएगा, लेकिन इनका बर्थडे अच्छे से मनाया जाएगा। वो इसलिए मनाया गया या इसलिए मनाया जाएगा क्योंकि इनके मदर फादर ने सोचा कि पह-, पहली बात तो जो पिछले साल का एक बाकी था, जो, अ, कहते हैं क्षतिपूर्ति, वो हम इस साल करेंगे क्योंकि हमने उस बार मनाया नहीं था सही से। और दूसरी बार जो इनकी नानी थी, जो इनकी दादी थी, वो इनसे बहुत प्यार करती थी। वो चाहती थी कि मेरी तबीयत भले अच्छी हो या ना हो, लेकिन एन्ने की जो बर्थडे है ना वो बहुत अच्छे तरीके से मनाया जाए, इसलिए एन्ने का अब की बार बर्थडे अच्छे से मनाया जाएगा। तब अब यह 20 जन-, जून 1942 के बारे में बात करेगी, यानी कि अब ये 20 जून 1942, यानी अभी तक जो आपने देखा जनवरी की, सितंबर की 1941 में आ, इनका जन्मदिन में नहीं मनाया गया, ये जो है ये पहले का काम है, यानी ये पहले का मैटर डायरी में लिखती हैं। लेकिन अब आज का दिन 20 जून 1942, जिस दिन इनको डायरी मिली, इस दिन इनका बर्थडे है। इनको डायरी दी गई इनके पेरेंट्स के द्वारा। इन्होंने इस दिन ही अपने डायरी का नाम रखा था किटी। अब ये अपने आज के, आज के बाद से शुरू होगा जो कहानी, वो लिखना शुरू करेंगी। यानी 1942, 20 जून के बाद 1942 के बाद जो इनके साथ घटना होगी वो लिखेंगी। क्योंकि ये 1944 में ये कहानी पूरी हुई थी, तो जैसे जैसे ये लिखना शुरू की, जैसे जैसे होता गया मैटर, वैसे वैसे लिखना शुरू की। और बाद में 44 में तो, अ, वर्ल्ड वार का एक पीक टाइम था। तो ये बताती हैं कि अब स्टोरी में शुरू करती हैं कि कैसे इनका जो पूरा क्लास था वो घबराया हुआ था। हालांकि आप यहाँ घबराते हुए बच्चों को नहीं देखोगे, अच्छे से चेहरे मुस्कुरा रहे हैं, लेकिन ये है कि घबराए हुए चेहरे थे क्योंकि सभी का रिजल्ट आने वाला था और सब लोग जो थे वो कंफर्म नहीं थे कौन पास होगा कौन फेल होगा। जो पास होगा वो अगली कक्षा में जाएगा, अगली क्लास में जाएगा, और जो फेल होगा उसको उसी क्लास में फिर से पढ़ना पड़ेगा। ये क्वैक इन बूट्स एक वर्ड आपको बुक में मिलेगा, क्वैक इन बूट्स लिखा हुआ है, यानी कि परेशान थे, दुखी थे, एक, पॉसिबिलिटी थी, प्रोबेबिलिटी थी, पास हूँ ना हूँ, होगा कोई नहीं होगा, ऐसा कंडीशन था, तो उसे क्वैक इन बूट्स कहते हैं। जब एक कंफर्मेशन आपको नहीं होती है कि होगा क्या आपके साथ, पास होंगे फेल होंगे या क्या होने वाला है नेक्स्ट टाइम पर। यहाँ तक कि कुछ स्टूडेंट जो थे ना वो बेट लगा रहे थे कि देखो तुम पास हो जाओगी, मैं तो नहीं पास होंगी, मैं फेल हो जाऊंगी। ये कहते नहीं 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 तुम पास होगी, मैं नहीं पास होंगी। तो ये काम करते हैं, बेट लगाते हैं। इनके पास जितने पैसे थे गर्मी के महीने में, ये समर वेकेशन में जहाँ छुट्टियां मनाने जाने वाली हैं ये लोग, छोटे-छोटे बच्चे, जो इनको पैसे मिले थे उत-, वो पूरे पूरे पैसे को इन्होंने बेट में लगा दिया। जो अच्छा मैं पास होंगी तो मैं तुमको, मैं तुमको इतने पैसे दूंगी। वो कहती है अगर नहीं नहीं अगर मैं फेल होंगी तो मैं इतना पैसे दूंगी। यानी पास फेल आपस में कर, मैं फेल हो जाऊंगी, मैंने अच्छा नहीं किया है, अगर मैं पास हो गई तो मैं इतना तुमको दूंगी। ये बेट टाइप का शर्त लग रहा है, दांव लग रहा है। अब एने सोचती है कि यार क्या बकवास हो रहा है, वो डांटती भी है लेकिन कोई मानने वाला नहीं है। सोचती है कि वन फोर्थ को तो पास ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ना किसी भी आ, स्कूल में क्लास में जो भी कोई एक्टिविटी होती है उसमें पार्टिसिपेट ही नहीं करते। ये डमी के डमी है, ये डमी के डमी है, ये ऐसे कहना चाहती है। कहती है कि मुझे थोड़ी सी परेशानी सिर्फ एक सब्जेक्ट में है, वो है मैथ्स। मुझे थोड़ा कठिन लगता है, लेकिन फिर भी मैं इंतज़ार करूंगी। मुझे पता नहीं था कि क्या होगा, लेकिन अपनी होप को बनाए रखूंगी। अभी बताती है कि मेरे टोटल जो थे वो नौ टीचर्स थे, जिसमें सेवन जो थे वो मेल थे और टू जो थे वो फीमेल थी। जिनमें से जो मैथ टीचर थे उनको छोड़कर बाकी से मेरा जो रिलेशन था वो ठीक ठाक था। अब ये बताती हैं अपने मैथ टीचर के बारे में। ये क्लास के बच्चे जो सुनते नहीं हैं, जिनके बारे में इन्हें कहती है कि इन्हें फेल कर देना चाहिए क्योंकि ये डमीज हैं, D U double M I E S, dummies, क्योंकि ये पार्टिसिपेट ही नहीं करते किसी भी एक्टिविटी में जो क्लास में होता है। ये है मैथ के टीचर मिस्टर केसिंग। मिस्टर केसिंग के बारे में बताती है कि बार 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 मिस्टर केसिंग जो थे वो रोक रहे थे उसको, बात मत करो, बात मत करो, लेकिन इन्हें बात करते जा रही थी। कुछ बच्चे होते हैं क्लास में जो बात करते रहते हैं, कई बार वार्निंग दिया इन्होंने, लेकिन इन्हें मानी नहीं। ये बात करती जा रही थी, बात करती जा रही थी, अपने दोस्त के साथ मजा लेती जा रही थी। अब महोदय हमारे केसिंग ने नाराज होकर के इसको एक असाइनमेंट दिया, कहा एक काम करो, अब तुम असाइनमेंट लिखो और इस असाइनमेंट का नाम होगा, यहाँ आपका लिखा हुआ है चैटर बॉक्स, तुम चैटर बॉक्स पर एक यस्से लिखोगी और लिख करके उसको लेकर के आना। अब ये सोचती है कि चैटर बॉक्स ये तो अजीब सा विषय है, इस पर भी कोई लिखेगा क्या? फिर भी वो अपने नोटबुक पर चैटर बॉक्स लिख देती है और बैग में रख करके चुप रहती है कि अभी फिर बोलूंगी मैं, फिर बंदा कोई ना कोई काम दे देगा, अच्छा है चुप रहूं मैं। इस तरीके से दिन बीतती है, शाम होती है, राइटर जो है अपने सारे के सारे होमवर्क पूरा पूरा कर लिया इसने है। अब जैसे ही वो नोटबुक को देखती है तो लगता है उसको है चैटर बॉक्स लिखा हुआ है, मुझे लिखना चाहिए। फिर अपने फाउंटेन पेन को, फाउंटेन पेन की नोक को चबाती है। इसे दर्शाया जाता है कि बहुत गहरी सोच में है ये राइटर। सोचती है कि मैं क्या करूं, मैं एक काम करती हूं, मैं ये महोदया सोचती हैं कि मैं काम करती हूं, मैं ऐसा कुछ लिखती हूं कि चलो ठीक है सर, मैं माफ़ी मांगती हूं, अगली बार मैं खुद को बेहतर बनाने की कोशिश करूंगी। लेकिन ऐसी लिख नहीं पाई है, इसलिए इसने सोचा नहीं मैं ऐसे कैसे कह सकती हूँ, मैं पूरी तरह से अपने आप को रोक लूँगी, क्योंकि उसे तो ये अपनी माँ से विरासत में मिली थी, ये एक इनहेरिटेज ट्रेट था, यानी इनहेरिटेज ट्रेट्स ये विरासत में मिली है माँ से। माँ भी मेरी टॉक्टिव, बातूनी, मैं भी बातूनी, मैं भी बात करती हूँ, तो ये मैं रोक नहीं सकती। इस तरीके से मैंने अपने बचाव में तीन पेज लिख दिए और तीन पेज जाकर के अगले दिन महोदय को, प्रोफेसर प्रोफेसर केसिंग महोदय को दे दिया।
अब जो महोदय थे, इन्होंने जब ये पाए तो इन्हें बहुत अजीब सा लगा। कुछ देर तक वो लड़की तो शांत थी, लेकिन अगले ही क्षण वो फिर से बकबक बकबक करना शुरू कर दी। तो महोदय ने फिर से सजा के रूप में एक और असाइनमेंट दिया और अब की बार उसका जो टॉपिक था वो था अविवेकी बकवासी लड़की, चैटर बॉक्स, यानी एन इनकॉरिजिबल चैटर बॉक्स, एक ऐसी चैटर बॉक्स, एक ऐसी बकबक करने वाली लड़की जो अविवेकी है, जिसके पास दिमाग ही नहीं है, जो बकवास करती है। अब इस लड़की ने सोचा कि मैं करूं क्या। अब इसको समझ में नहीं आता कि वो क्या लिखे इसके बारे में। फिर भी इसके बारे में उसने कुछ ना कुछ लिखा और फिर से असाइनमेंट को प्रोफेसर को दे दिया। प्रोफेसर जो था अपना पेशेंस नहीं खोए, कुछ देर तक तो वो चुप रहे, लेकिन फिर जब देखा इन्होंने कुछ बर्दाश्त करने के बाद, कुछ देर झेलने के बाद, एक दो पीरियड देखने के बाद जब वो नहीं शांत हुई तो उन्होंने एक और असाइनमेंट पकड़ा दिया, जिसका नाम था quack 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 said mistress chatterbox. अब तुम ना इस पर लिखो, तुम बहुत बातूनी हो, बहुत बात करती हो, तुम जब जब बोलोगी तब तक मैं तुम्हें एक एक न एक एक असाइनमेंट देता रहूंगा। लड़की परेशान थी कि बार बार ये असाइनमेंट दे रहा है, लेकिन लड़की का एक, एक नेचर था, टेंडेंसी थी कि वो बात करती जाती थी। प्रोफेसर ने तीसरी बार डांटा और जब ये क्वैक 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 वाला एक अगला यस से एक असाइनमेंट के रूप में दिया तो पूरा क्लास जो था वो मजा लेने लगा, हंसने लगा। नतीजतन इन दोनों को भी हंसना पड़ा, लेकिन ये खुश होने का नाटक था। भाई लग तो रहा है बुरा, लेकिन एक आप भी होते हो कभी-कभी कि बेइज्जती तो होती है आपकी, लेकिन आप भी खुश होने का नाटक करते हो। इस तरह से ये दो बार तो लिख चुकी थी, दो बार लिखने के बाद इसके विचार जो थे वो कुछ समझ में आने लगे थे। ये जो महोदय है सेन, ये जो राइटर, ये आपको जो बगल में दिख रही है, ये इनकी फ्रेंड है, ये है S A N N E, ये है सेन। सेन महोदय जो है ये पोइट्री अच्छी लिखती थी। अब की बार इसने कहा एक काम करो, यस से छोड़ो, अब तुम वर्स में लिखो, कविता में लिखो, मैं तुम्हें बताती हूँ रिदम, छंद, मैं ऐसे समझाती हूँ, तुम शब्द मुझे दो, मैं इसको रिदम में अंकित करती हूँ। यानी इन महोदया ने थर्ड बार में इन, उनका हेल्प किया एन ए का, और कविता के रूप में इन्होंने लिखना शुरू किया। चूंकि लग तो रहा था उसे बहुत बुरा, शर्मिंदगी वाली असाइनमेंट, लेकिन फिर भी उसने अब की बार सोचा अब की उत्तर प्रभावी दूंगी, इफेक्टिव दूंगी, क्योंकि ऐसे बंदा चार पांच बार छह बार देता रहेगा और मैं पगला जाऊंगी, इससे अच्छा है कि अब की बार मैं सबसे अच्छा लिखूंगी। तो एक अच्छी सी पोएम बनाई जो बहुत अच्छी निकली बाद में। उसने व्यंग्य लिखा कि एक व्यंग्यात्मक था, क्वैक क्वैक जो है एक साउंड है बर्ड्स की, डक की। उसने लिखा कि एक फादर है जो स्वान है, उसकी मदर जो है वो है डक, उसके जो बच्चे हैं, जो तीन बच्चे हैं डक, वो बहुत चिल्लाते हैं, बहुत चिल्लाते हैं, बहुत शोर मचाते हैं, इसलिए उसके फादर ने उन तीनों बच्चों को मार डाला।
मतलब ये दिखाना चाहती थी कि मैं एक डक की बच्ची हूँ और ये जो महोदय है टीचर मेरे एक फादर की तरह, और ये मुझे इसलिए शांत कराना चाहते हैं, इसलिए मेरे आवाज़ का गला घोटना चाहते हैं, आवाज़ को एक प्रकार से मर्डर करना चाहते हैं कि वो एक बच्चों के रूप में अपने आप को कंपेयर करा के दिखा दिया ताकि टीचर को कुछ लगे, कुछ फील हो। और सौभाग्य से टीचर ने इसको बहुत ही लाइटली लिया और प्रोफेसर ने अपनी टिप्पणी के साथ बताया कि भैया क्लास में ये जो है ना वो बहुत अच्छा है, जो पढ़ा उन्होंने क्लास में, पूरे क्लास में उन्होंने सुनाया उस होमवर्क को, उस असाइनमेंट को। और अब की बार उन्हें कह दिया कि चलो ठीक है, अब मैं तुम्हें किसी तरीके का सजा नहीं दूंगा, अब तुम जो मन करे जब मन करे बोलना शुरू करो। इस तरीके से महोदय जो किसिंग थे, जो प्रोफेसर थे, वो थोड़े से चुटकुले के साथ इस स्टोरी को ख़त्म करते हैं और ये महोदय जो है ये अपनी इस कहानी को ख़त्म करती है, यानी आपकी स्टोरी यहाँ खत्म हो जाती है। तो एक बार आप रिकॉल करिएगा, आपको रिकॉल में मिलेगा ये कि from the diary of Anne Frank जो है महोदया, ये सोचते हैं मैं लिखूं कैसे, मैं आपको एक प्रकार से फ्लैशबैक में लेके जा रहा हूं ताकि आप स्टोरी को कंफर्म कर लीजिए। ये लेकर के जाते हैं फ्लैशबैक में, खुद को कहती हैं कि मैं लिखूं क्या, कैसे लिखूं, फिर सोचती हैं कि नहीं मुझे लिखना पड़ेगा क्योंकि मेरे फ्रेंड्स नहीं है, सच्चे फ्रेंड होते तो मैं उनसे कहती, लेकिन फ्रेंड्स सच्चे नहीं है, इसलिए मैं खुद के, खुद को अपने खुद की फीलिंग्स को इस डायरी में लिखूंगी। डायरी का नाम उन्होंने किट्टी रखा और फिर सोचा कि मैं पहले अपने परिवार के बारे में बताऊंगी। परिवार के बारे में बताया, फादर से प्रेम था इनको, मदर पच्चीस साल की थी जब इनके फादर से शादी हुई, जो कि छत्तीस साल के एक क्लर्क थे, एक बिजनेसमैन टाइप के आ, किसी ऑफिशियल में काम करते थे। फिर किस तरीके से इनके फादर मदर चले गए हॉलैंड, ये चले गए आशियन अपने नानी के साथ। फिर किस तरीके से ये फिर जाते हैं हॉलैंड में, फिर इनकी नानी का डेथ हो जाता है, फिर सेलिब्रेशन होता है इनके बर्थडे का, किटी जो मिलती है इसको एक डायरी। फिर ये डायरी में आगे लिखना शुरू करती हैं कि उस समय मेरे, मेरे साथ जो बच्चे थे उनका रिजल्ट आने वाला था। तो उसके बाद से आपने कहानी सुनी सही से। तो आशा है आपको कहानी समझ में आई होगी। हम चलते हैं कुछ एक्सट्रैक्ट के साथ जो पैसेज है, इसमें आप ध्यान से देखिएगा तो पैसेज आपके दिए हुए हैं, यहाँ पे चार क्वेश्चंस हैं, इसके आंसर भी दिए हैं, यानी आप इसको पढ़ करके एक बार आंसर खुद से मैच कर लीजिएगा क्या आपके आंसर सही है। फिर आप इसमें भी देखिएगा, इसमें क्वेश्चन आंसर्स हैं, लेकिन इस वाले में सिर्फ क्वेश्चंस हैं, आंसर्स नहीं है, ये unsolved है। आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा और ये 2016 में पूछा भी गया था। यह है Multiple Choice Question. आशा है आपको ये समझ में जरूर आया होगा। जैसे कि मैं पांचवा अगर आपसे पूछूं, Anne had everything on this earth, Anne के पास सब कुछ था इस पृथ्वी पर, एक्सेप्ट अलावा फ्रेंड के अलावा, लविंग पेरेंट्स के अलावा, एक ट्रू फ्रेंड के अलावा, एक लविंग सिस्टर के अलावा। आशा है कि आपको आंसर जरूर पता होगा। आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। तो इस तरीके से ये आपके जो है वो कुछ क्वेश्चंस हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आंसर जोड़ दीजिएगा। 15 क्वेश्चन है इसमें। ये है शॉर्ट क्वेश्चंस जो 3 मार्क्स के मिलेंगे, 30 टू 40 वर्ड्स आपको लिखने होंगे। ये भी आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा। सारे के सारे मैटर जो है वो इसी में है, इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस पूछे नहीं जाएंगे। 8 क्वेश्चन आपके थे उसमें। ये है लॉन्ग, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स, इसमें आपको क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी दी गई है। 8 मार्क्स के होते हैं ये, 100 से अबव आपको वर्ड्स लिमिट इसकी होती है लिखने की। तो ये आपके टोटल जो है वो 6 क्वेश्चन है। ये है लास्ट जो है theme of the story. Theme क्या है स्टोरी की, एक बार जरूर पढ़िएगा।
क्या है थीम, इसकी थीम हो, प्लाट हो, सेंट्रल आइडिया हो, मेन आइडिया हो, जो भी पूछे वो आपको यही आंसर देनी है। तो इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। आशा है कि आपको स्टोरी समझ में आई होगी, कोई परेशानी होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और मेरा भी ख्याल रखिएगा। इसके लिए आप जो बताया गया है चार काम जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर आप नए होंगे तो, और comment. Thanks, thanks for watching the video.